प्यारे बच्चों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका हिंदी की क्लास में स्वागत है बेटा। आज हम हिंदी विषय में अपनी किताब भाषा अभ्यास का कुछ कार्य करेंगे। अपनी लास्ट वीडियो में बेटा हमने ए मात्रा का अभ्यास किया था। उस मात्रा की आपको अच्छे से पहचान हो गई होगी। आपने उसके शब्दों को पढ़ने का और उसके पाठ को पढ़ने का अभ्यास भी कर लिया होगा। तो आज हम उसी मात्रा से संबंधित अपनी किताब भाषा अभ्यास में से कार्य करेंगे। तो चलिए बेटा, अपनी ये किताब आप पेज नंबर बत्तीस पर खोलेंगे। देखिए बेटा, ये है भाषा अभ्यास की किताब पर पेज नंबर बत्तीस। इस पेज का नाम है मेला। तो आपका ये जो बेटा अभ्यास कार्य है, ये मेला लेसन से संबंधित ही है, ठीक है। देखिए इसमें फर्स्ट हेडिंग क्या है, चित्र देखकर वाक्य पूरा कीजिए। यहाँ पर देखिए बेटा, आपको दाएं और बाएं कुछ चित्र दिखाई दे रहे होंगे। आपने एक एक करके इन चित्रों को देखना है, उसको पहचानना है कि ये किस चीज का चित्र है। फिर आपने वाक्य को पढ़कर उस चित्र का नाम उस खाली स्थान में फिल करना है। देखिए सबसे पहले आपको बाईं ओर एक चित्र दिया गया है। आपको चित्र देखते ही पहचान हो गई होगी कि ये क्या है। ये है एक सेब। ओके, अब हम वाक्य को पढ़ते हैं। देखिए, गीता बाजार से डैश लाई। अब आपने चित्र देख ही लिया बेटा कि गीता बाजार से क्या लेकर आई है, सेब। तो आप यहाँ पर लिखेंगे से ब, मतलब कि स को एक ही मात्रा, ब, सेब। जो भाषा अभ्यास की बुक के ऊपर कार्य होता है बेटा, ये आपका खुद से अभ्यास करने के लिए ये कार्य दिया होता है, तो आपने ये कार्य खुद ही करना होता है मात्रा से संबंधित शब्दों का। ओके, तो ये जस्ट मैं आपको बताऊंगी बेटा कि समझाऊंगी कि आपने करना क्या है इसमें, लेकिन आपने करना ये खुद से है। ओके, आगे देखिए अगला चित्र दिया हुआ बेटा आपका दाईं ओर। देखिए इसको चित्र को पहचान हुई बेटा आपको क्या है, ये है एक सब्जी। कौन सी सब्जी है ये? ये है करेला। ओके, अब हम वाक्य रीड करते हैं। मेघा ने कड़वा डैश खाया। क्या खाया बेटा कड़वा? करेला। तो आप यहां पर लिखेंगे क रे ला, करेला। ओके, आगे देखिए किसका चित्र है, केला। आशिमा ने डैश छीलकर खाया। क्या छीलकर खाया? केला। ओके, तो इस तरह से बेटा आपने इस सारे पेज को पढ़ना है और चित्रों को देखकर उनका आपने नाम यहाँ पर फिल करना है। एक चित्र आपका बाईं ओर बना है और एक चित्र आपका दाईं ओर बना है, बना हुआ है। तो आपने सीरियल सीरियल वाइज इन चित्रों को बेटा पढ़ देखते जाना है और उनका नाम यहाँ पर आपने फिल करते जाना है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट चित्र आपका क्या है, रेलगाड़ी, पेड़, शेर और ये क्या है बेटा? केतली। ओके, इस पेज को आप कंप्लीट करेंगे। आगे देखिए इसका अगला पेज। आगे देखिए बेटा, ये है पेज नंबर तैतीस। हेडिंग देखिए, ए मात्रा लगाकर सही शब्द लिखिए। यहाँ पर नीचे बेटा दिए गए हैं शब्द, लेकिन इन पर कोई मात्रा नहीं है। तो आपने मात्रा कौन सी लगानी है? ए। ठीक है, एक आपको करके दिया गया है। देखिए इसको देखते हैं हम। पहले शब्द आपको लिखा हुआ था रत। अब हमने रे, र के ऊपर एक ही मात्रा लगाई तो वो क्या बन गया बेटा? रेत। क्योंकि रत शब्द नहीं होता, शब्द क्या होता है? रेत। तो ये मात्रा लगाने से हमारा वो शब्द ठीक बन गया। ओके, इसी तरह आगे देखिए बेटा, खल। अब देखिए ख के ऊपर मात्रा लगाकर इसको बोलकर देखिए, खे ल खेल शब्द होता है ना बेटा, खल तो नहीं होता। तो यहाँ पर क्या जाएगा? खेल। आप ख के ऊपर एक ही मात्रा लगा देंगे और साथ में ल लिख देंगे। इसी तरह बेटा आपके ये बाकी के तीन अक्षर हैं, ठीक है, इनको भी आपने इसी तरह कंप्लीट करना है। अब इसका अगली रो देखिए बेटा इसकी, द ख ना, दखना। पहले बेटा आपके दो अक्षरों वाले शब्द थे, अब ये आगे तीन अक्षरों वाले शब्द, लेकिन इसका प्रोसीजर सेम, इसमें भी आपने एक ही मात्रा लगानी है। तो देखिए दखना शब्द को हमने द के ऊपर एक ही मात्रा लगाकर उसका क्या बना दिया? देखना। ओके, इसी तरह अगला शब्द देखिए, घ र ना, घरना। शब्द क्या होता है बेटा? घेरना। तो अब घ के ऊपर एक ही मात्रा लगा देंगे और बाकी अक्षर सेम। इसी तरह बेटा आप इन तीनों को भी पूरा करेंगे। अब हम इसका अगला हेडिंग देखते हैं। आगे देखिए बेटा, दिए गए वर्ण से शब्द बनाइए। आपको बेटा यहाँ पर बाईं ओर कुछ वर्ण दिए गए हैं, आपने इनका प्रयोग करते हुए शब्द बनाने हैं। देखिए जैसे कि पहले वर्ण दिया आपको के। अब देखिए के से इन्होंने एक शब्द आपको बनाकर दिया हुआ है केतली, केतली। अब एक इन्होंने बनाकर दिया हुआ है बुक पर, एक आपने खुद से सोचना है। तो आप ऐसा कोई शब्द सोचेंगे जिसके आगे के लगा हुआ हो। सोचिए, कुछ याद आया आपको बेटा? एक फल होता है जिसका नाम के से स्टार्ट होता है, कौन सा होता है वो? केला। तो आप यहाँ पर क्या लिख देंगे? केला। अगर आपको ऐसा कोई और शब्द याद आए जिसके आगे के वर्ण हो तो आप वो भी लिख सकते हैं। ओके, तो केतली और केला, ठीक है। आगे देखिए रे। अब हमने सोचना है ऐसा शब्द जिसके आगे रे लगाओ, जैसे कि रेत, रेलगाड़ी। देखो दोनों शब्दों में क्या आ जाएगा? आगे रे लगा हुआ। ओके, आगे देखिए मे। अब मे का प्रयोग करते हुए कौन से शब्द बन जाएंगे हमारे? मेज, मेला। ठीक है बेटा। आगे देखिए बे।
अब सोचिए कोई ऐसा शब्द जिसके आगे बे लगाओ, जैसे कि बेर। बेर क्या होता है? एक फल होता है ना बेटा, बेर छोटे छोटे होते हैं वो, ठीक है? तो क्या आ जाएगा इसका एक बेर। और क्या सकता है इसका? बेल। बेल भी होती है बेटा, ठीक है? बेर, बेल या फिर बेटा, बेटी, ओके? तो आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी अपना शब्द बना सकते हैं, बस उसमें इस वर्ण का प्रयोग, इन वर्णों का प्रयोग होना चाहिए। तो इस तरह से बेटा आपने इस वर्णों का प्रयोग करते हुए आपने इनके दो दो शब्द बनाने हैं। अब हम देखते हैं इसका अगला पेज। हाँ जी बेटा, इस पेज में देखिए, इसमें आपको बेटा एक चित्र दे दिया गया है। आपने सबसे पहले इस चित्र को बहुत ही ध्यान से इसको देखना है और आपने नोट करना है कि इस चित्र में क्या कुछ है। ओके, ठीक है, दो मिनट पहले आप इस चित्र को देखेंगे कि इसमें क्या कुछ है, फिर उसके बाद हेडिंग को पढ़ेंगे। ऊपर दिए गए चित्र में से ए मात्रा वाले किन्हीं पांच चीजों को पहचान कर उनके नाम लिखिए। देखिए इस चित्र में बेटा कितनी सारी चीजें आई हैं, उनमें से आपने ऐसे चीजों का नाम लिखना है जिनका नाम ए से स्टार्ट हो। ठीक है, मैं आपको एक दो बताती हूँ। देखिए जैसे आपने चित्र को ऑब्जर्व किया तो इसमें कितनी सारी चीजें हैं बेटा, जैसे कि झूले, बच्चे, सेब, पेड़, गमले, है ना। इसी तरह आपने ध्यान से इस चित्र को देखना है और इसमें जो भी ए मात्रा वाले शब्द आएंगे उनको आपने यहाँ पर लिखना है। पांच खाली स्थान दिए गए हैं तो आपने इन पांचों को कंप्लीट करना है। दो तीन शब्द मैंने आपको बता दिए, जैसे कि गमले, बच्चे, पेड़, सेब, एक दो जो रह गए वो आपने ढूंढने हैं। और अगर आपको कुछ और मिले जिसमें ए मात्रा का प्रयोग हो, कोई ऐसी चीज मिले तो आप उसका नाम भी लिख सकती हैं। ओके बेटा, तो आज के बेटा होमवर्क के लिए है आपका कि आपने पेज नंबर 32, 33 और 34 ये तीनों पेज अपने कंप्लीट करने हैं और फिर मुझे चेकिंग के लिए ये आपने व्हाट्सएप के ऊपर सेंड करने हैं। ओके बेटा, और आप जब इनके लाइन के ऊपर लिखेंगे बेटा, लाइन के आपने नीचे लिखना है। देखिए मैं आपको लिखकर बताती हूँ, जैसे कि फर्स्ट शब्द हम लिख रहे हैं गमले, तो हम कैसे लिखेंगे? ग म ले, गमले। ठीक है बेटा, इसी तरह आपने लिखना है और लिखाई आपने बहुत ही सुंदर करनी है और बिल्कुल साफ सुथरा लिखना है। ओके बेटा, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।